ये जो मैं कुछ कर रही हूँ, ये मैं तो फ्री में कर रही हूँ अपने टेरेस गार्डन की तरक्की के लिए, उसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए और अपने पैसे बचाने के लिए, जो हम महंगे महंगे स्टैंड के लिए ख़र्च करते हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. और यहाँ पर मैंने ली हुई है कंस्ट्रक्शन से बची हुई गिट्टी, जिसे स्लेब ढाली जाती है, और मोरंग और cement. ये cement एक्चुअली अब काफ़ी हद तक ख़राब ही हो चुकी है, लेकिन मेरे इस गार्डन के लिए ये बहुत यूज़फुल है। तो फिर मैंने एक फ्रेम बनाने के लिए वहाँ पर ईंट और लकड़ी के फट्टों से कुछ शेप तो क्लियर कर दिया है। अब यहाँ पर मुझे cement ज़्यादा लेनी पड़ेगी क्योंकि ये पुरानी cement है। तो आप एक ही हिस्सा गिट्टी लीजिए, एक हिस्सा मोरंग लीजिए और दो हिस्सा आप cement लीजिए, वरना cement एक्चुअली कम ली जाती है जब ये नई होती है, लेकिन गिट्टी को जमाने के लिए cement को हमें रेशियो ज़्यादा रखना पड़ता है। तो बस इसमें पानी डालिए इतना कि ये भीग जाए और इसको मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से। तो मैंने इसमें थोड़ी सी मोरंग और ऐड कर ली हुई है ताकि ये जो गिट्टी है इसको बांधने में मोरंग हेल्प करे। और ये जो हाथ में कन्नी देख रहे हैं ना, जब हमारे घर में मिस्त्री थे उनकी कन्नी है, ये टूट गई थी तो छोड़कर चले गए, मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो लकड़ी के फट्टों को मैंने इसलिए लगाया हुआ है कि जितनी ऊंचाई और जितनी लंबाई चौड़ाई हमें चाहिए है उस हिसाब से आप इसको बना लीजिए। और जिस पर गमला रखना है इसी पर रखना है हमें, तो गमले के साइज़ का बना लीजिए। आपको बड़े गमले रखने हैं या छोटे गमले रखने हैं, जैसे भी उतनी चौड़ाई रख लीजिए। तो लंबाई ज़्यादा ना कीजिएगा, दो बना लीजिए, लेकिन बहुत लंबा ना कीजिए क्योंकि इसमें हम सरिया तो डाल नहीं रहे हैं तो ये टूटने के काफ़ी चांसेस रहते हैं। तो मैंने उसमें जितना भी घोल फैलाया हुआ था कम पड़ गया। तसला भी छोटा है तो ज़्यादा नहीं बनाया, और वो भी वेस्ट ना हो कि मुझे जितनी ज़रूरत हो उससे ज़्यादा बच जाएगा तो मैं क्या करूँगी, तो मैं थोड़ा-थोड़ा बना रही हूँ। अब मुझे जितनी ज़रूरत थी मैंने उतना मसाला और तैयार कर लिया हुआ है। मेरे पास शटरिंग बांधने के लिए जो लोहे के वायर होते हैं वो पड़े थे, तो वो भी मैंने इस पर सेट कर दिए हुए हैं। और इसको पूरा बिछाने के बाद, सेट करने के बाद मैंने यहाँ पर cement और बालू दोनों को मिक्स कर लिया हुआ है और हम सूखा सूखा सा पहले इसके ऊपर बिखरा देते हैं। इसे जो छोटे छोटे से होल टाइप के हैं इसमें वो कवर हो जाएंगे। मैं पता नहीं समझा पा रही हूँ कि नहीं, लेकिन मैं अपनी लैंग्वेज में जो मुझे आती है, जो मैं बोलती हूँ, उसी में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। मिस्त्री वाली <laughs> लैंग्वेज मुझे नहीं आती है, मैं उनको देख देख कर सीख ज़रूर गई हूँ।
लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, बस मैं अपने गार्डन के लिए ज़रूर ये काम करती हूँ। तो ये सूखा सीमेंट मोरंग बिखराने का फ़ायदा ये हुआ कि एक्स्ट्रा पानी एब्जॉर्ब कर लिया उसने और होल भी कवर हो गए, थोड़ी सी स्मूथनेस बढ़ गई है। तो अब हम इस पर भी थोड़ा सा पानी का स्प्रे कर दीजिए, लेकिन हल्के हाथों से कीजिएगा वरना गड्ढे गड्ढे टाइप के हो जाते हैं। और ये अपनी टूटी हुई करनी से मैं ठीक कर देती हूँ, लेवल अप कर देती हूँ इसको थोड़ी सी। और अब देखिए इसको सुखाना पड़ेगा काफ़ी दिन, आपको पंद्रह बीस दिन, लेकिन पुरानी सीमेंट है तो मैं जल्दी इसको हटाने का रिस्क नहीं लूँगी और इससे करीब करीब एक महीना तक का टाइम दूँगी। और लमसम एक महीना होने ही को जा रहा है। अब हम इसको हटा कर देखते हैं कि इसकी क्या पोजीशन है। और हाँ, इस बीच में इस पर हर दूसरे दिन मॉर्निंग में या इवनिंग में कभी भी जब मैं आती थी प्लांट्स पर पानी देती थी तो इस पत्थर पर भी पानी ज़रूर देती थी। सीमेंट पर जितना ज़्यादा पानी पड़ता रहता है ना, वो उतना मजबूत होता जाता है। तो मैंने ये देखिए पटरे हटा दिए, ईंट हटा दिया। अब आप देख सकते हैं कि ये पत्थर सूख चुका है अच्छे से। फिर भी हम रिस्क नहीं ले रहे हैं, पहले बोरी को उठाकर देखते हैं बोरी समेत कि ये टूटता है या नहीं। तो ठीक है, हम हैं कामयाब। और ये पत्थर बहुत मजबूती से जुड़ चुका है। बस यहाँ थोड़ा सा डैमेज है, शायद यहाँ मसाला नहीं पहुँच पाया है, तो मैं इस पर भी सीमेंट मोरंग लगाकर इसको कवर कर दूँगी। जितने गड्ढे भरते हैं मैं उसको भर दूँगी। इसको बिछाते हैं, एक हाथ में कैमरा है ना, तो मैं इसको रखने के बाद बिछा कर फिर आपसे मिलती हूँ। पुरानी सीमेंट को तो मैंने ख़त्म कर दिया था। यहाँ पर फिर मैं वाइट सीमेंट लेकर आई हूँ। पैंतीस रुपये का वन के जी का पैकेट है। अब इससे मैं इसको फिनिशिंग भी दूंगी और मजबूती भी। तो मैंने एक डब्बे में ले लिया है थोड़ा सा और थोड़ी सी छनी हुई मोरंग। अब इसको मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट जैसा बना लेंगे और फिर उसके बाद हम उन होल को भरेंगे। ये देखिए डैमेज हुआ है साइड साइड से, शायद वहाँ तक सीमेंट बहुत अच्छे से नहीं पहुँची थी। तो अब ये सीमेंट काम करेगी। हम इस मसाले को इस पर लगा देते हैं। तो ये देखिए चिपक नहीं रही है। इस पर पहले वाटरिंग करते हैं और जब ये पानी से भीग जाएगी तब मसाला अच्छे से चिपक जाएगा। तो हम फिर से कैमरा रखते हैं और फिर करने के बाद आपसे मिलते हैं। ये देखिए मैंने कितना स्मूथली इसके एजिस को, किनारों को बढ़िया सा बना दिया हुआ है। और अब फिर से मैं इस पानी में थोड़ा सा सीमेंट, वाइट सीमेंट डाल दूंगी और घोल बनाकर इस पर पेंट करूंगी। तो इस तरह से तो ये डब्बा छोटा पड़ रहा है, काफ़ी ब्रश थोड़ा सा बड़ा है, इससे आसानी नहीं हो रही है। मैं पूरा घोल पहले इस पूरे पत्थर पर पलट देती हूँ, उसके बाद ब्रश कर देती हूँ। तो बस मैंने यही किया और तैयार है ये हमारा पत्थर बड़ा सा। तो इस पर अब आप रख सकते हैं अपने पॉट। ये स्टैंड का काम करेगा। ये क्यारियाँ यहाँ जो मैंने बनाई हैं, इसी तरह से पत्थर बनाकर बनाई हैं। और आपको यहाँ मैं एक और दिखाती हूँ पत्थर जिस पर ये पॉट रखे हुए हैं। ये देखिए, एक तो मार्बल रखा हुआ है, दूसरा यहाँ पर एक बड़ा सा पत्थर जो मैंने खुद बनाया हुआ था वो रखा हुआ है। और ये बहुत मजबूत होता है, इसके नीचे ईंट रख दीजिए और इसको रखिए, पेंट कर दीजिए, बहुत खूबसूरत लगता है। तो फ्रेंड्स, लीक से थोड़ा हट कर ये वर्क है, पर आप करना चाहेंगे तो ज़रूर कर पाएंगे। थोड़ी सी कोशिश करने में ही आशा होती है। और वीडियो या मेरी मिस्त्रीगिरी कैसी लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।